तो आज हम बात करने वाले हैं sanya khatri के बारे में। sanya khatri, अरे वही लड़की जिसको अपेरेंटली godlike से कोई भी फेम लेने की ज़रूरत नहीं है और godlike neyoo की वजह से तो कोई भी उसकी फेम बड़ी ही नहीं थी।
फर्स्ट ऑफ ऑल फॉलोअर्स, मैं बहुत एटलीस्ट दस सालों से हूँ इंस्टा पे, ठीक है? और मैंने जो किया ना आज तक खुद से किया है।
जो किया है आज तक खुद से किया है। तो मतलब अगर sanya khatri bgmi में डालूंगा यूट्यूब पे तो sanya khatri की सारी अचीवमेंट्स निकल के आ जाएंगी ना। वैसे कुछ भी कहो, ये थंबनेल तो नेक्स्ट लेवल था भाई। तो देखो, अटेंशन सबका अब ये घुस चुका है कि neyo और sanya के बीच में लड़ाई हो रही है, लेकिन सब ये भूल चुके हैं कि भाई ये सब शुरू कहाँ से हुआ था। तो देखो, सबसे पहले मैंने जब वीडियो बनाई थी तो इस संदर्भ में बनाई थी कि इन दोनों के बीच में क्या हुआ है हमें नहीं पता, इनका बॉन्ड कैसा था हमें नहीं पता, तो हमें असम्पशंस नहीं ड्रॉ करने चाहिए हैं। लेकिन अब जाके हमें पता चल रहा है कि हमारी sanya जी एक गेम में श्राउड, जॉनथन, पैराबॉय से भी आगे हैं। Blame game. देखो, मैंने sanya दीदी की पूरी साइड समझने की कोशिश करी तो पहले मुझे समझ में आया कि उनको कोई भी सपोर्ट नहीं चाहिए।
मेरे को नहीं चाहिए कि कोई मुझे you know support करे या the fact that I have to play my women card.
ठीक है, दीदी बिल्कुल कोई सपोर्ट नहीं चाहती हैं किसी का भी, और विमेन कार्ड तो बिल्कुल भी नहीं खेल रही हैं। लेकिन उसके दस मिनट बाद ही दीदी बोलती हैं,
I expected कि लोग सपोर्ट, सपोर्ट छोड़ो, I expected कि लोग, लोग भी नहीं, godl वाले, I mean godl वाले,
क्योंकि यहाँ पे अगर लोग बोल दूंगी तो सपोर्ट की भूखी कहलाऊंगी, जिसको मैंने दस मिनट पहले ही मना किया था।
वाले, I mean godl वाले इसको एड्रेस करके इसको सॉर्ट करने का ट्राई करेंगे।
तो चलो अब इसी बात पे रहेंगे कि ये चाहती थी कि godlike वाले इसको एड्रेस करके इसको सॉर्ट करने का ट्राई करेंगे। तो लोगों का फोकस पूरी तरह से sanya और neyoo की चैट्स पे था, जबकि वो ये भूल गए थे कि उसने क्या कह के वो सारी चीजें एक्सपोज करी थी। sanya दीदी का स्टैंड ये था कि इनका कैरेक्टर असैसिनेशन हो रहा है, इनके अगेंस्ट कोई रूमर स्प्रेड कर रहा है कि ये दूसरे लोगों के साथ में गलत गलत काम करती हैं, जिसकी वजह से उनको बहुत ज्यादा गुस्सा था और ये चीज के बारे में स्टैंड लेना इनके लिए जरूरी था। बेसिकली ये चैट्स इन्होंने दिखाई थी जो इनके हिसाब से रूमर स्प्रेड हो रहे थे, और अब सबको पता चल चुका है। तो एक्वानॉक्स की यहाँ पे बात हो रही थी, एक्वानॉक्स का नाम इनके साथ में जोड़ा जा रहा था गलत तरीके से। और ये चैट लीक करने से पहले दीदी ने ये भी बोला था कि मैं ये सब इसलिए करने जा रही हूँ क्योंकि इन सबसे बहुत प्रॉब्लम हो रही है मुझे और कोई ऐसे इंसान को जो मेरे बहुत क्लोज है, और ये सबको पता है कि यहाँ पे एक्वानॉक्स की बात हो रही थी। अब स्क्रीनशॉट्स डाले भी नॉडविन लैन इवेंट के पास में, जबकि चैट्स थी दो साल पुरानी। sanya के हिसाब से नहीं होगा ये कहना कि ये लोग नॉडविन लैन इवेंट के पास में एक रूम में पकड़े गए थे दारू पीते हुए, वो चीज गलत थी और हो सकता है वो चीज गलत हो, लेकिन ये चीज हम फॉर अ फैक्ट जानते हैं कि एक्वानॉक्स ही बेंच हुआ था एक दिन के लिए। तो यहाँ पे ये चीज हम आराम से स्टैब्लिश कर सकते हैं कि इन दोनों का इन्वॉल्वमेंट कुछ ना कुछ था, कोई ना कोई रूल्स जरूर ब्रेक हुए जिसकी वजह से एक्वानॉक्स बेंच हुआ। और इस तरीके की चीजें ऑब्वियसली हर जगह फैलने लगती हैं, जिस चीज से बाहर आने के लिए sanya ने ऑब्वियसली पूरा ब्लेम neyo पे डाला, क्योंकि sanya दीदी ने ये सारे स्क्रीनशॉट डालने के बाद में एक स्टोरी डाली थी कि ये तो कोई पर्सनल अटैक नहीं था neyo के ऊपर, बट ये ऐसी चीज है जो कोई भी देख सकता था, क्योंकि neyo को तो दो साल पहले भी एक वार्निंग मिली थी और ये स्क्रीनशॉट मैंने ये दिखाने के लिए प्रूव करे कि ये तो मेरे साथ पहले भी होता आया है और एटलीस्ट दोबारा से उसी डायरेक्शन में जा रहा था। तो एक बात मुझे तुम बताओ खुद, अगर तुम एकोनॉक्स के साथ इस तरह से इन्वॉल्व हो रही हो कि कुछ रूल्स ब्रेक हो रहे हैं और नॉर्डविन लैन इवेंट वाले उसको एक दिन के लिए बेंच कर दे रहे हैं, तो उसमें किसी और की गलती है या तुम्हें खुद से ध्यान रखना चाहिए। दूसरी बात, पकड़े गए ये और सान्या। मैं नहीं कह रहा कि रूम में दारू पीते हुए पकड़े गए थे, लेकिन इनके ऊपर टिप मिली, ये neyo ने भी रिवील करा और उसी की वजह से बेंच भी हुआ, ये भी हम लोगों को पता है। और ऑब्वियसली ऐसा होगा तो बातें बनना शुरू हुई, जिसकी वजह से ब्लेम गेम की प्रो प्लेयर sanya khatri जी ने सोचा कि पूरा ब्लेम neyo के ऊपर डाल देती हैं क्योंकि मेरे पास में चैट्स है और उसको ऐसे पोर्ट्रे करूंगी कि उसने मेरे साथ में गलत करा है, तो अटेंशन मेरे और एकोनॉक्स वाली बात से लेके सीधा चला जाएगा neyo के ऊपर। अब जैसे सान्या जी ब्लेम गेम की प्रो खिलाड़ी हैं, वैसे ही तुम लोग bgmi में भी प्रो खिलाड़ी होगे, तो क्यों ना तुम वही गेम खेलकर कुछ पैसे कमा लो खिलाड़ी अड्डा से, क्योंकि खिलाड़ी अड्डा हर महीने 500 से ज्यादा कॉन्टेस्ट होस्ट करता है, जिसमें pubg lite, new state mobile के साथ साथ टीडीएम के मैचेस भी खेल सकते हो आप लोग। खिलाड़ी अड्डा में मेरा सबसे फेवरेट उल्टा पुल्टा बैटल है, जिसमें सबसे पहले मरने वाले को सबसे ज्यादा पैसे मिलते हैं। और इस ऐप की सबसे खास बात है कि आप अपने पर्सनल प्रोमो कोड से किसी को भी रेफर करते हो तो 2% का आपको लाइफ टाइम का बोनस मिलने वाला है। तो जल्दी से जाओ bgmi खेलो और पैसा कमाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। और हाँ, मेरा रेफर कोड FREE20 use करोगे तो पहला मैच फ्री में भी खेल सकते हो। तुम बोलती हो इस चीज का कोई प्रूफ नहीं है कि हम लोगों को बॉटल्स के साथ में पकड़ा गया था, तो क्या तुम्हारे पास इस चीज का प्रूफ है कि ये वाली टिप neyo नहीं दी थी या neyo ने ही तुम्हें बदनाम करना शुरू किया था? और इसके बाद अभी 2 मिनट पहले हमने एस्टैब्लिश करा था कि सान्या दीदी चाहती थी कि गॉड लाइक से कोई तो आएगा इस इशू को एड्रेस करने के लिए। तो क्या आपने ये highly sensitive highly personal screenshots godlike के मैनेजमेंट के किसी भी बंदे को भेजे? नहीं, हम तो उसको सोशल मीडिया पे डालेंगे जिससे कि हर जगह वो बात फैल जाए और सब लोगों का अटेंशन आइकोनॉक्स और सान्या से हटके सीधा neyo के ऊपर चला जाए। और फिर दीदी बोलती है कि मैंने तो नहीं बोला किसी को फॉलो करने के लिए, मुझे तुम लोगों का कोई सपोर्ट चाहिए भी नहीं। और देखो, जैसे हम लोग bgmi गेम में जिगल की टेक्निक का यूज करते हैं, वैसे ही सान्या दीदी ब्लेम गेम में मैनिपुलेशन की टेक्निक का यूज करती हैं।
Fact that I have to play my women card. I never played my women card, okay?
Are you sure about that?
हाँ हाँ, एक्सपोजे की शुरुआत ही ये कह के करी थी, neyo याद है द टाइम you said इतने फॉलोअर्स हैं और इतने पैसे हैं कि कोई भी लड़की हाँ बोल देगी, क्या हुआ मैंने हाँ नहीं बोला तो आप बातें बना के सबको बोलोगे?
Women card.
फिर बोलती है कि मैं तो सारे के सारे इनवाइट्स डॉज कर रही थी, वो मुझे कमरे में बुलाना चाहता था और दिल्ली तक आएगा, इतने एफर्ट्स कर रहा है तो क्या मुझे उसके साथ सो जाना चाहिए?
Women card.
फिर बोलना कि वो तो मुझे वीडियो कॉल करता था और बोलता था कि टू पीस पहन लो, मेरे को बहुत ब्यूटीफुल लगती हो और मेरे साथ क्लोज हो जाओ।
Women card.
क्योंकि हाँ, उसने तो ऐसा जादू कर रखा था कि वीडियो कॉल वो करेगा बट फ़ोन अपने आप उठ जाएगा और उड़ते हुए आपके पास में आएगा और वीडियो कॉल चल जाएगी और मजबूरन आपको हिप्नोटाइज कर देगा कि आप बोलने भी लग जाएंगी और उसके बाद उतनी अथॉरिटी उसको मिल जाएगी कि वो ऐसी बात बोल सके। पहले तो मैंने कुछ भी नहीं बोला था क्योंकि मुझे दोनों साइड्स नहीं पता थी, लेकिन अब मैं दोगलापन उतारता हूँ इसका। मेरी उसी वीडियो की क्लिप देखो जरा, जहाँ पे मैंने इन्हीं की चैट डिकोड करी थी। neyo उसको बोलता है how are you, तो लड़की लिखती है अरे बस बहुत बढ़िया, what about you.
अगर कोई लड़की इंटरेस्टेड नहीं होगी तो क्या वो इस तरीके से मैसेज करेगी? उसके बाद वो बोलता है missed you, call me in the afternoon. तो लड़की भी तो उसके रिप्लाई में बोलती है अरे बिल्कुल, अभी बस दवाई ले रही थी। फिर वो बोलता है वीडियो कॉल मी, तो लड़की बोलती है श्योर। क्या अगर उसको वीडियो कॉल नहीं करनी होती या वो लोग वीडियो कॉल नहीं कर रहे होते या पहली बार वीडियो कॉल होती तो क्या वो सीधा श्योर लिखती? मेरा कहने का मतलब है लड़की भले ही कह रही है कि यहाँ पे इनकी वीडियो कॉल नहीं हुई, लेकिन इनकी पहले वीडियो कॉल्स होती थी और कहीं से भी ये लड़की उस टाइम पे neyo से बात करने में अनकंफर्टेबल नहीं थी और वीडियो कॉल में तो बिल्कुल भी नहीं थी। और जब लोगों की अटेंशन एक्वानॉक्स और सान्या से सीधा neyo के ऊपर डालनी थी तब बोल दिया कि ये तो मुझे वीडियो कॉल करके ऐसी ऐसी बातें बोलता था कि ऐसे कपड़े पहन लो और बाकी तुम पढ़ ही सकते हो। बोला कि you liked मी क्या, तो उसमें आया नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन इससे पहले और इसके बाद क्या बात की गई और लाइक्ड मी क्या मतलब पास्ट में बात करी जा रही है। ऐसा भी हो सकता है कि ये लोग आपस में बात कर रहे थे, ये लोग पहले कभी मिले हों, पहले कभी बहुत एक दो साल पहले की ये लोग बात कर रहे हों कि यहाँ पे तुमने मुझे देखा था, क्या तुम मुझे उस टाइम पे पसंद करती थी। और जिस तरीके से लड़की का रिप्लाई आया नो ऐसा नहीं, उसके बाद पक्का कुछ ऐसी बात लिखी गई थी कि नहीं ऐसा नहीं था, मैं कुछ और फील करती थी, मैं कुछ और तरीके से देखती थी। हो सकता है ऐसी कोई बात बोली गई हो, बात चाहे कुछ भी हुई हो इसके बाद या इसके पहले, एक मैसेज दिखा के बहुत आराम से लड़की ने दिखा दिया कि मैं तो उसको पसंद ही नहीं करती थी, फिर भी वो मेरे साथ चेप हो रहा था। उसके बाद बोलती है कि ये तो मुझे टू पीस पहनने की बात करता था। अब लेकिन ये देखो, अब यहाँ पे गिफ्ट करने की बात करी गई या फिर गूगल पे करने की बात करी गई जिससे लड़की वो इस तरीके की चीज़ें खुद से खरीद सके। बट यहाँ पे लड़की का रिप्लाई वो एक मस्ती के टोन में लिखती है अच्छा चलो okay give it a shot, ना तो मैंने एड्रेस देना है और ना ही मेरे नंबर पे गूगल पे है। तो neyo के ऊपर तो बहुत प्यार से बोल दिया कि ये मुझसे ऐसे बात करता था वैसे बात करता था, क्योंकि वुमेन कार्ड खेलना था और लोगों ने समझ भी लिया उस चीज़ को, लेकिन अपनी बात नहीं बताई कि मैं किस तरीके से बात करती थी। और अपने स्क्रीनशॉट्स हाईली क्रॉप्ड करके डाले, जहां पे neyo को गलत दिखाना था वहां पे दिखा दिया, जहां पे खुद ने कुछ उल्टी सीधी बात करी होगी वहां पे पूरी तरीके से स्क्रीनशॉट्स क्रॉप कर दिए। और यहाँ तो कुछ ही स्क्रीनशॉट्स की बात करी है, एक एक स्क्रीनशॉट का चिट्टा पिट्ठा मैंने तीन महीने पहले ही खोल दिया था इसी वीडियो में, लेकिन बात नहीं पता थी पूरी कि हुआ क्या है, क्यों ये सब कर रही है लड़की, इसलिए मैंने ढंग से नहीं बोला था। तो neyo को हिंट्स तुम दो अपनी साइड से पूरी तरीके से, उसको चिढ़ाओ भी, कैजुअल फ्लर्टिंग भी उसके साथ में करो, not one LAN event में प्रोटोकॉल भी तुम ही ब्रेक करो जिससे कि एक्वानॉक्स एक दिन के लिए बेंच हो जाए। तुम दो साल पुरानी चैट्स भी अपनी सिक्योर रखो और लोगों का अटेंशन एक जगह से दूसरी जगह डालने के लिए तुम्हारी जो पर्सनल बात होती थी उसको तोड़ मरोड़ करके किसी भी तरीके से मैनिपुलेट करके स्क्रीनशॉट्स हद से ज्यादा क्रॉप करके neyo को गलत दिखाओ। ऐसी चीज करो जिसमें पोटेंशियल है कि neyo का करियर पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो सकता है। ऐसे ऐसे कैप्शंस डाल के क्रॉप करके स्क्रीनशॉट्स दिखाओ कि पूरी दुनिया उसको एक मोलेस्टर का टैग दे दे, फिर भी कैरेक्टर असैसिनेशन केवल आपका होता है, neyo का तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि हम लड़के हैं, हमारा कैरेक्टर असैसिनेशन थोड़ी होता है। लड़की रोने की एक्टिंग करके कैसे भी कैप्शन डाल के कुछ भी बोलती जाएगी, हम आंख बंद करके उसको मान लेंगे। क्यों? क्योंकि वो लड़की है। प्यार का पंचनामा के दोनों पार्ट देख लेना, समझ जाओगे रेफरेंस। उसके बाद दीदी बिना आंसू के रोते हुए बोलती हैं ये।
मैंने तेरे को कुछ उल्टा नहीं बोला था आज तक, मैंने सिर्फ सबको सामने दिखाया था कि क्या हुआ था।
उल्टा नहीं बोला। सीरियसली तुमने एक ऐसी चीज करी जिससे उसका करियर हमेशा के लिए तबाह हो सकता था और तुम कह रहे हो तुमने उल्टा नहीं बोला। और क्या तुमने वो दिखाया जो तुम दोनों के बीच सच में हुआ था, या फिर तुमने वो दिखाया जो तुम अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए लोगों को दिखाना चाहती थी? उसके बाद देखो दीदी की एक और दोगलापंती।
This was not sudden poking, this was महीने बीत गए हैं उस बात को। मैं सॉर्ट कर, पर्सनली सॉर्ट करने का ट्राई कर रही हूँ, उनमें से कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, कोई बात करने का ट्राई नहीं कर रहा है, और अब मैं खुद से कुछ कर रही हूँ तो इनको इतनी जल गई इनकी।
अब इसी बात पे रहना जरा, तुमने बोला महीने बीत गए कोई अभी से नहीं चल रहा था, मैं बहुत टाइम से सॉर्ट करने का ट्राई कर रही थी, तो तुम सॉर्ट करने का ट्राई ऐसे कर रही थी? तुमने बार बार लगातार वो सारी चीजें हो जाने के बाद में भी सोशली बहुत बार बोला neyoo के बारे में, और फिर तुम्हारा बोलना था कि मुझे तुम लोगों का सपोर्ट नहीं चाहिए है, अगर तुम्हें लगता है मैं कंट्रोवर्सी से ग्रो कर रही हूँ तो मत देखो मुझे, छोड़ के चले जाओ। और ऑब्वियसली अगर ऐसे बार बार पोक करते जाओगे तो neyoo के फैंस, गॉडल के फैंस तुमको बोलेंगे आके, फिर तुम अपना सिंपैथी कार्ड खेलने लग जाओ कि मुझे मेंटल ट्रॉमा है, एंजाइटी अटैक आते हैं, डिप्रेशन है, मुझे लगातार तीन महीने से इतने गंदे गंदे डीएम्स आ रहे हैं, ये आ रहा है वो आ रहा है। सी मैं यहाँ पे मेंटल इश्यूज का कोई भी मजाक नहीं बना रहा हूँ, मुझे पता है बहुत ही ज्यादा सीरियस चीज होती है, बट मेरा पॉइंट ये है कि अगर तुम कढ़ाई में सर दोगे, जलती कढ़ाई में, तो तुम जलोगे ही, उसमें फिर तुम कढ़ाई को ब्लेम नहीं दे सकते हो। और दूसरी चीज, अगर तुम्हें इशू इस बात से था कि गॉडल के मैनेजमेंट ने कुछ नहीं किया, तो तुम गॉडल के मैनेजमेंट को बोलो ना। अगर तुम पर्सनली जाके बोल रहे हो, तुम्हारे हिसाब से तुमने पर्सनली बोला, उन लोगों ने कुछ भी नहीं किया, तो तुम्हारा मीम neyoo पे डालना बनता था फिर से, या फिर गॉडल के मैनेजमेंट के ऊपर। एक तरफ बोलना है कि गॉडल ने एड्रेस नहीं करा और पोक करना है तुम्हें neyoo को, प्रोटोकॉल तुम ब्रेक करो, पकड़े तुम जाओ, रूमर्स तुम्हारे बारे में स्प्रेड हो और तुम यूज किसका करोगे, neyoo को। ये टिपिकल एग्जाम्पल है उस चीज का जहां पे लड़की तुम्हें प्रपोज भी नहीं करने देगी और रिलेशनशिप की तुम्हारे साथ सारी चीजें करेगी भी, और जैसे ही उसके ऊपर बात आएगी तो तुम्हारे ही स्क्रीनशॉट्स तुम्हारे अगेंस्ट यूज करेगी, जहां तुम्हें ही गलत दिखाएगी, जिससे कि वो खुद क्लीन हो जाए। अब आते हैं दूसरे अध्याय पे, जहां पे हम बात करेंगे neyoo की। तो ये चीज डेफिनेटली हर एक इंसान को माननी पड़ेगी कि यहाँ पे neyoo की भी गलती थी, क्योंकि ऐसी और काफी सारी लड़कियों के स्क्रीनशॉट्स निकल के आए थे जहां पे पास्ट में वो डायरेक्ट वल्गर बातें कर रहा था लड़कियों से, लेकिन उन सभी स्क्रीनशॉट्स में एक चीज साफ क्लियर थी कि लड़की सामने से इंटरेस्टेड नहीं होती थी और वो सीधा मना कर देती थी। यहाँ पे sanya के केस में सामने से लड़की ने मना नहीं किया, उसने भी उस सब चीजों में बराबर इंटरेस्ट दिखाया और वो चीज एस्केलेट हुई आगे, और जैसे ही उसको इमेज क्लीन करने की जरूरत पड़ी वैसे ही उसने मैनिपुलेट करते हुए स्क्रीनशॉट्स डाल दिए। और ये चीज अपने आप में इतनी ज्यादा खतरनाक इसलिए है क्योंकि ये चीज हर जगह पे फैल गई और neyoo को मोलेस्टर का टैग दे दिया गया।
उसने जिस तरीके के कैप्शन डाल के स्क्रीनशॉट्स डाले, उसके बाद और लड़कियों के भी स्क्रीनशॉट्स जब निकल के आए तो पूरी bgmi कम्युनिटी ने उसको मोलेस्टर डिक्लेयर कर दिया। बट कहीं पे भी ये चीज़ निकल के सामने नहीं आई कि लड़की के मना करने के बाद में भी neyo कहीं पे फोर्स कर रहा है, उसके घर में घुस के ऐसा बोल रहा है या फिर धमकियां दे रहा है कि अगर तूने ये चीज़ नहीं करी तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। तो उसकी वजह से मोलेस्टर जितना स्ट्रॉन्ग टैग किसी को भी नहीं देना चाहिए है। और एक चीज़ जिसको मैं बिल्कुल भी अप्रूव नहीं करता किसी भी केस में, वो है किसी के घर में घुस के मारने की धमकी। ये चीज़ बोलना कि तेरा घर तीस मिनट की दूरी पे ही है, वो भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे, वो सरासर गलत है। I get it कि वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गया था, बहुत ज़्यादा पोक कर रही थी, गुस्से में आके उसने ये सब बोला, लेकिन लोग गुस्से में आके बहुत गलत गलत काम भी कर देते हैं जिसके लिए उनको उम्र कैद की सज़ा भी हो जाती है। तो कुछ लिमिट्स होती हैं जो किसी भी केस में क्रॉस नहीं होनी चाहिए हैं। लेकिन इसके अलावा भाई बहुत तगड़ा गेम खेला सान्या ने। और जो रिसेंट वीडियो थी neyo के ऊपर, उसमें मैंने बिल्कुल दोनों साइड रखने की कोशिश करी थी कि भाई neyo को ऐसा लगता है, सान्या को ऐसा लगता है, लेकिन जो बड़ी पिक्चर क्लियरली अब जाके समझ में आई ना, वो मैंने आप सब लोगों को बताई। और इतनी जल्दी कंक्लूजन्स पे मत जाया करो, थोड़ा सा वेट कर लिया करो, दोनों साइड समझ लिया करो, पूरी क्लैरिटी जब तक ना हो तब तक इन सब चीज़ों पे कमेंट मत किया करो। और क्या कर रहे हो यार, Instagram पे क्यों नहीं फॉलो ठोकते हो? मैं सोच रहा हूँ लाइव आऊँ, तुम लोगों से बात बात करूँ, लेकिन भाई तुम आते ही नहीं हो उधर। snehilop अंडरस्कोर ऑफिशियल नाम है भाई, फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यार खिलाड़ी अड्डा को चेकआउट जरूर से करना। बाकी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।